हे दोस्तों, कैसे हो आप लोग? I hope आप सब बढ़िया होंगे। एक और नई वीडियो में आ चुका हूं और दो हमारे साथ यहाँ पास ईवी खड़े हुए हैं। एक है ओला की एक्स वन एक्स प्लस और दूसरी ओर ये बजाज की ओर से आती है जो कि प्रीमियम एडिशन है, वो भी ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री। तो दोनों के बीच में कंपैरिजन देखने वाले हैं स्पेसिफिकेशन वाइज, रेंज वाइज, और क्या यह आपके लिए बेटर हो सकती है या नहीं। वीडियो को एंड तक जरूर देखें। यदि आप पहली बार चैनल में आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्त फैमिली के साथ इस वीडियो को शेयर भी कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, अपन फ्रंट व्यू से बात करते हैं। आप देख सकते हैं इधर पहले हम ओला की बात करेंगे। ओला में आपको क्या चीज़ें प्रोवाइड करी गई है वो देखते हैं। फ्रंट में यदि आप और ऊपर देखते हैं तो यहाँ पास प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स मिल जाता है और डी आर एल भी मिल जाते हैं। तो कुछ इस टाइप से आपको हेडलैम्प्स की लुक मिलती है। दूसरी ओर यदि आप देखते हैं बजाज में, तो बजाज में आपको डी आर एल भी मिलते हैं, प्लस यहाँ पास एल ई डी हेडलैम्प्स मिल जाता है। यदि आप नोटिस करोगे तो डी आर एल इसके ग्लो होते हैं और इधर ओला में ग्लो नहीं है, ओनली प्रोविजन दिया गया है, शायद अपडेट के बाद ये वर्किंग में आ जाए। Then apron की यदि बात करें तो एप्रॉन यहाँ पास देख सकते हैं थोड़ा सा आपको छोटा दिखेगा। और वहीं यदि बात करें टायर साइज की, तो टायर साइज आपको ट्वेल्व इंच का यहाँ पास टायर साइज देखने को मिल जाता है। प्लस इसके साथ ही जो ब्रेकिंग यहाँ पास देखने को मिल गई है, ड्रम ब्रेक का ऑफर किया गया है, वो भी ओला में। Then दूसरी ओर यदि हम देखते हैं इधर आपने Bajaj Chetak की, तो Bajaj Chetak में आपको एक बल्कि लुक देखने को मिल जाता है और इस लुक में काफी लोग फिदा भी हैं। वेल दोस्तों, यदि आप इधर देखते हो तो यहाँ पास फ्रंट पैनल्स में आपको एक एग्जॉस्ट मिल जाता है। Then यदि आप इधर देखते हो तो बड़ा सा आपको मेडगार्ड मिल जाता है, बट इधर आप ओला में देखेंगे तो वो चीजें नहीं मिलती। यदि टायर की बात करें तो यहाँ पास टायर सेम मिल जाता है, ट्वेल्व इंच का, इसमें भी आपको टायर देखने को मिल जाएगा। बट यदि ब्रेकिंग की बात करें तो यहाँ पास आपको डिस्क ब्रेक प्रोवाइड किया गया है बजाज में। वहीं यदि सस्पेंशन की बात करें तो दोनों में ही अलग सस्पेंशन आपको देखने को मिलेंगे। इधर आपको मोनो शॉकअप सस्पेंशन देखने को मिल जाएगी जो कि सिंगल ही दिया गया है। बट यदि आप इधर देखते हैं ओला की ओर, तो ओला में आपको डबल सस्पेंशन देखने को मिल जाते हैं जो कि टेलीस्कोपिक सस्पेंशन दिया गया है। वेल दोस्तों, अब साइड प्रोफाइल दोनों की देख लेते हैं। साइड प्रोफाइल यदि आप एक्स प्लस की देखते हैं तो कुछ आपको इस टाइप से देखने को मिल जाएगा। यहाँ पास ये साइड पैनल है। इसकी यदि क्वालिटी की बात करें तो यहाँ पास पूरा ही आपको फाइबर ही दिया गया है पूरी बॉडी। Then यदि इधर आप देखते हो बजाज में, तो बजाज में जो साइड पैनल्स है यहाँ यदि आप देखते हो तो इधर आपको कोई ग्राफिक्स नहीं मिलेंगे, बट यदि इसकी क्वालिटी की बात करें तो पूरी ये मेटल दी गई है, आप देख सकते हो। वेल दोस्तों अब बैक प्रोफाइल देख लेते हैं। बैक प्रोफाइल जो मिलता है एक्स प्लस में आप देख सकते हैं कुछ इधर आपको यहाँ पास चार्जिंग पोर्ट्स का ऑप्शन दिया गया है, इधर आपको कुछ टेल सेक्शन का इस टाइप से ऑप्शन दिया गया है। यदि इधर आप देखते हो एक्स प्लस में, तो एक्स प्लस में इधर आपको एक एग्जॉस्ट फिर से देखने को मिल जाएगा। यहाँ पास टेन इंडिकेटर स्लाइड्स दिए गए हैं और यहाँ पास चेतक की ब्रांडिंग की गई है और आपको ये ग्रैब रेल मिल जाता है इस टाइप से, जो कि काफ़ी हैवी है। उधर यदि आप ओला में भी देखते हो तो ओला में भी काफ़ी बेहतरीन आपको ग्रैब रेल मिल जाती है। सो, दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं इन दोनों ही स्कूटर के बूट स्पेस में कितना आपको मिल जाती है। यदि आप एक्स प्लस में देखते हो तो इधर आपको देखने को मिल जाएंगे दो पॉकेट जो कि काफ़ी डीप है और इधर एक फ्लैट फुटबोर्ड आपको देखने को मिलता है। Then यदि आप अंडर सीट स्टोरेज देखते हो तो अंडर सीट स्टोरेज आपको चौंतीस लीटर का यहाँ पास स्टोरेज मिल जाता है। Then यदि आप दूसरी ओर बजाज में देखते हैं तो बजाज में इधर आपको बड़े से बॉक्स देखने को मिलेगा जो कि यहाँ से ऑपरेट कर सकते हैं इसकी से, ये आप देख सकते हैं। और यहाँ पास चार्जर वगैरह रखा गया है, यहाँ पास थोड़ी सी स्टोरेज दी गई है, यू एस बी पोर्ट का भी ऑप्शन इधर मिल जाता है। Then यदि आप देखते हैं अंडर सीट स्टोरेज तो यहाँ से लॉन्ग प्रेस करना होगा इस स्विच को। Then इसके बाद यदि इसकी आप स्टोरेज देखेंगे तो ये बाईस लीटर का अप्रॉक्स यहाँ पास स्टोरेज मिल जाता है, जो कि इस स्कूटर के हिसाब से इनफ है। वेल दोस्तों अब दोनों स्कूटर को यदि आप स्टार्ट करते हो तो किस प्रोसेस से होती है वो भी देखते हैं। पहले तो यदि आप एक्स प्लस को यदि स्टार्ट करते हो तो ये आपको कुछ की मिल जाती है, उसके हेल्प से यह स्टार्ट हो सकती है, मैनुअल स्कूटर स्टार्ट हो जाती है, एप्लीकेशन के हेल्प से भी स्टार्ट हो जाती है। तो ये सारी प्रोसेस है, बट मैं स्टार्ट कर कर आपको नहीं दिखाऊंगा। Bajaj Chetak को स्टार्ट कैसे करते हैं वो भी देख लेते हैं। पहले आपको ये मैनुअल जो की है उसको लेकर जाना होगा स्कूटर के पास, फिर इस की को यहाँ पास एक की होती है उसको क्लिक करना होगा, ऑटोमेटिक ही स्कूटर स्टार्ट हो जाएगा। तो ये सिंपल सी प्रोसेस है इसमें। आ, और इसमें सबसे बड़ी बात है कि ये चाबी को आपको लेकर ही जाना पड़ेगा फाइव मीटर के अराउंड, तभी यह स्कूटर स्टार्ट हो पाएगा। मेरे दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं दोनों ही स्कूटर की ग्राउंड क्लियरेंस की। तो यहाँ पास आपको जो एक्स प्लस है उसमें जो ग्राउंड क्लियरेंस देखने को मिल जाती है एक सौ साठ एम एम की ग्राउंड क्लियरेंस देखने को मिल जाएगी। प्लस आपको जो ये साइड स्टैंड मिलता है इसमें सेंसर दिया गया है, हालांकि आपको Bajaj Chetak में भी सेंसर मिलेगा, बट इसकी जो क्वालिटी है वो थोड़ी सी बेटर नहीं है। Then हम दूसरी ओर बात कर लेते हैं बजाज की जो चेतक मिलती है प्रीमियम, इसके यदि ग्राउंड क्लियरेंस से आप देखेंगे तो ये थोड़ा सा आपको कम देखने को मिलेगा, क्योंकि इसकी जो ग्राउंड क्लियरेंस है एक सौ पचपन एम एम है। इसके साथ ही साइड स्टैंड जो मिल जाता है वो आपको मेटल का मिल जाता है और इसकी क्वालिटी काफ़ी बेस्ट रखी गई है। वैसे दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं दोनों ही स्कूटर के मोटर पावर की। तो फर्स्ट ऑफ ऑल यदि आप एक्स प्लस में देखते हैं तो मोटर पावर आपको सिक्स किलोवाट की यहाँ पास मोटर देखने को मिल जाएगी, जो कि हब मोटर है, यहाँ पास देख सकते हैं। इसके साथ ही आपको डबल यहाँ पर सॉकर भी देखने को मिल जाएंगे, जो कि स्प्रिंग कॉइल टाइप सस्पेंशन दिए गए हैं। और ब्रेक की यदि बात करें तो ब्रेक जो पीछे आपको मिल जाता है वो ड्रम ब्रेक दिया गया है। Then दूसरी ओर Bajaj Chetak में जो आपको मोटर मिल जाती है वो पी एम एस मोटर देखने को मिल जाएगी, इधर की साइड में ही माउंट होती है, जिसकी कैपेसिटी है चार पॉइंट दो किलोवाट की। हालांकि यदि इस इलेक्ट्रिक स्कूटर में पीछे आप ब्रेक देखते हो तो आपको ड्रम ब्रेक का ऑप्शन दिया गया है। और यदि सस्पेंशन की बात करें तो इधर आपको सिंगल साइड ही सस्पेंशन देखने को मिलेंगे। तो ये सारी चीज़ें इन दोनों स्कूटर पे मिल जाती है। हालांकि पावर की यदि बात करें तो दोनों में ही थोड़ा सा पावर ऊपर नीचे है। यहाँ पास आपको एक्स प्लस में ज़्यादा पावर देखने को मिलेगी। बिल्कुल दोस्तों, एक नज़र डाल लेते हैं इंस्ट्रूमेंट कंसोल पे। इंस्ट्रूमेंट कंसोल आपको कुछ इस टाइप से देखने को मिलेगा, लगभग ये पाँच इंच का होगा। और यहाँ पास आपको ऑडोमीटर देखने को मिल जाएगा। ऊपर यदि आप देखेंगे तो बैटरी परसेंटेज देखने को मिल जाएगा, उसके जस्ट नीचे रेंज देखने को मिल जाएगी। और यदि इधर आप देखते हो तो टोटल किलोमीटर मिल जाती है, यहाँ पास ट्रिप मीटर का ऑप्शन मिल जाता है। और इसके साथ ही यहाँ पास है इस इलेक्ट्रिक स्कूटर में इतना ही है। अगेन दोस्तों यदि आप Bajaj Chetak में देखते हो तो Bajaj Chetak में आपको ऊपर टाइमिंग मेंशन किया गया है, यहाँ पास स्पीड देखने को मिलेगा, दूसरी ओर रेंज देखने को मिल जाएगा। और इधर यदि आप देखते हो तो टोटल किलोमीटर देखने को मिल जाता है। इधर आपको मेंशन किया गया है, जैसे अभी न्यूट्रल में है तो वो देखने को मिल जाएगा। जिस मोड में सेलेक्ट होगी वहाँ आपको ये, ये चेंज हो जाएगा, जैसे ड्राइव मोड में सेलेक्ट होगी तो डी लिखा जाएगा। तो इस टाइप से आपको देखने को मिल जाता है, ऊपर आपको लोगो देखने को मिलेगा। तो Bajaj Chetak में यदि आप देखते हो ये की जो है तो काफ़ी बेहतरीन दिया गया है, जैसे इस स्कूटर का नाम है उसी हिसाब से इसकी की भी है। और बेसिकली मेरे को पर्सनली इसकी जो की है वो काफ़ी शानदार लगती है। इधर यदि आप देखते हो तो ये सारी चीज़ें बहुत ही बेस्ट करी गई है। Then यदि आप दूसरी ओर देखते हो Ola S one X plus पे, तो Ola S one X plus में जो आपको ये स्विचेस मिल जाते हैं वो इतना बेहतरीन तो नहीं है, बट ठीक है। वेल दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं स्पीड की, दोनों में स्पीड कितना मिलती है। हालांकि यदि आप Ola S one X plus में यदि देखोगे तो आपको नब्बे किलोमीटर की टॉप स्पीड मिल जाती है। Then यदि आप दूसरी ओर देखते हैं बजाज की प्रीमियम इलेक्ट्रिक स्कूटर जिसकी टॉप स्पीड है तिहत्तर किलोमीटर। अब यदि मोड की बात करें तो मोड आपको इसमें थ्री मोड्स मिल जाते हैं, जैसे इको, नॉर्मल और स्पोर्ट। और इधर आपको जो मोड्स मिलते हैं वो दो मोड ही मिलते हैं, इको और स्पोर्ट। गाइस अब हम बात कर लेते हैं दोनों स्कूटर की बैटरी पावर की। हालांकि दोनों स्कूटर की, क्योंकि ई वी की सबसे ज़्यादा जान कही जाने वाली बैटरी होती है, जो कि Ola S one X plus में आपको बैटरी देखने को मिलेगी। इधर बैटरी सेटअप करी गई है। कैपेसिटी की बात करें तो थ्री किलोवाट की आपको बैटरी देखने को मिल जाएगी। इसके साथ ही जो चार्जर मिलता है फाइव हंड्रेड what का आपको चार्जर देखने को मिल जाता है। चेतक की यदि बात करी जाए तो Bajaj Chetak में जो बैटरी मिलती है वो टू पॉइंट नाइन किलोवाट की है, यानी कि बैटरी में दोनों ही सेम ही है। बट चार्जर की यदि बात करें तो सिक्स फिफ्टी what का आपको चार्जर इसमें देखने को मिल जाता है। और चार्जिंग our की यदि बात करें तो यहाँ पास फाइव आवर्स में फुल चार्ज हो जाती है स्कूटर। दूसरी ओर बात करी जाए Ola S one X plus में तो करीबन सात घंटे का वक्त लगने वाला है।
इस स्कूटर में। अगेन दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं प्राइसिंग की। तो प्राइसिंग की ऑन रोड की बात करेंगे। यहाँ पास एक्स प्लस में जो आपको ऑन रोड इस टाइम मिल रहा है, सतना की यदि बात करें तो एक लाख सात हज़ार रुपये में मिल रहा है ये गाड़ी। Then यदि दूसरी ओर की बात करें Bajaj premium twenty twenty three edition का, ट्वेंटी ट्वेंटी फोर का प्राइस थोड़ा सा कम हुआ है, बट ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री का जो है वो करीबन है एक लाख पचपन हज़ार के आसपास ऑन रोड। और यदि आपको प्राइस के बारे में थोड़ा सा और डिटेल में जानना है तो आप शोरूम पे विजिट कर सकते हैं, जो कि डिस्क्रिप्शन पे आपको एड्रेस मिल जाएगा। वीडियो कैसी लगी वो बता सकते हैं, और यदि आपको और भी कुछ वीडियो चाहिए तो कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं, इन दोनों के बीच में और किस टाइप से वीडियो आनी चाहिए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय, जय हिंद।